पीछे की कक्षा में हमने पढ़ा, राम सीता को सांत्वना दे रहे होते हैं और तब तक कंचुकी का प्रवेश होता है। कंचुकी आकर के कहता है कि महर्षि अष्टावक्र का आगमन हुआ है। महर्षि अष्टावक्र को शीघ्र लाने का राम निर्देश देते हैं। कंचुकी जाते हैं और अष्टावक्र को लेकर के आते हैं। महर्षि अष्टावक्र आते हैं, वहाँ से आगे हम पुनः पढ़ेंगे। प्रविश्य अर्थात प्रवेश करके। मूल पाठ एक बार देख लेते हैं। अष्टावक्र स्वस्ति वाम रामः भगवन अभिवादये इत आस्यताम। सीता भगवन नमस्ते अपि कुशलम समात्रिकस्य गुरुजनस्या आर्यायाः शान्तायाश्च। रामः निर्विघ्नः सोमपीथी आवुत्तो मे भगवान। ऋष्यशृंगः आर्या च शांता। सीता अस्मानपि स्मरसि। सीता अस्मानपि स्मरति। अष्टावक्रः उपविश्य अथ किं देवी कुलगुरुर्भवान्। अष्टावक्रः उपविश्य अथ किं देवी कुलगुरुर्भगवान्। वसिष्ठस्त्वाम् इदम् आह। विश्वंभरा भगवती भवतीमसूत राजा प्रजापति समो जनकः पिता ते। तेषां वधूस्त्वमसि नन्दिनि पार्थिवानां येषां कुलेषु सविता च गुरुर्वयं च। तत्किम् अन्यद् आशास्महे केवलं वीरप्रसवा भूयाः। इस अनुच्छेद, इस संवाद का हम अन्वय के साथ भावार्थ पढ़ेंगे। अब महर्षि अष्टावक्र प्रवेश करते हैं। प्रवेशम संपाद्य अष्टावक्रः वाम युवाभ्याम स्वस्ति कुशलम अविनाशः भवतात्। तुम दोनों का कल्याण हो। राम भगवन देव अभिवादये प्रणमामि इतः अत्र आस्यताम उपविश्यताम। राम कहते हैं कि भगवान हम आपको प्रणाम करते हैं। अभिवादये का अर्थ प्रणमामि। अत्र आस्यताम, इधर आइए, यहाँ बैठिए। आस्यताम अर्थात उपविश्यताम, बैठिए। सीता कहती हैं भगवान षड ऐश्वर्यशालिन हे ते नमः, तुभ्यम नमः। हे छह ऐश्वर्य वाले महर्षि, आपको नमस्कार है। छह ऐश्वर्य से युक्त महर्षि अष्टावक्र हैं। भगवान शब्द का जो प्रयोग होता है वह इन्हीं छह ऐश्वर्य से युक्त जो है उसके लिए किया जाता है। वो छह ऐश्वर्य कौन हैं? तो एक श्लोक में गिना दिया, ऐश्वर्यस्य समग्रस्य धर्मस्य यशसः श्रियः ज्ञान वैराग्ययोश्चैव षण्णाम भग इतीरणा। और ये छह जिनके पास होते हैं उन्हें भगवान कह दिया जाता है। सीता प्रणाम करते हुए पूछती हैं, कुशल क्षेम पूछना चाहती हैं, क्योंकि ये ऋष्य श्रृंग के आश्रम से आए थे। अपि सजामातृकस्य, जामाता के सहित रहने वाले जो वहाँ गुरुजन हैं, अर्थात कौशल्या, सुमित्रा, कैकेयी आदि जो माताएँ हैं, और आर्यायाः शांतायाश्च, आर्या शांता। आप इस चीज को ध्यान दें कि राम की एक बहन थी जिनका नाम था शांता, और शांता का विवाह महर्षि श्रृंगी से हुआ था। जो यहाँ पे जामाता कहा गया है उन्हीं के लिए कहा गया है कि महर्षि श्रृंगी के आश्रम में गई हुई हैं शांता से मिलने या यज्ञादि कार्यों के, के संपादन के लिए कैकेयी, सुमित्रा आदि माताएँ गई हुई हैं। तो सीता वही कुशल क्षेम पूछना चाह रही हैं कि जामाता के सहित हमारी जो ननांदा हैं, ननद हैं शांता और माता इत्यादि जो हमारे बंधुजन गए हुए हैं, किम अपि कुशलम सर्वम, वो सभी कुशल से तो हैं। राम भी पूछते हैं, मम सोमपीथी आवुत्तः भगिनीपतिः भगवान ऋष्यशृंगः आर्या शांता च निर्विघ्नः खलु। सोम का पान करने वाले जो सोमपीथी, आवुत्तः दामाद को कहा जाता है, जामाता कहें, आवुत्तः कहें, या आवुत्तः अर्थात भगिनीपति, जो बहन के पति वो आवुत्त कहे जाते हैं। तो मेरे जो आवुत्त हैं, सोमपीथी हैं, वो नाम आगे लेते हैं, भगवान ऋष्य श्रृंग, श्रृंगी ऋषि और शांता हमारी बहन। विघ्न रहित तो हैं, कुशल से तो हैं। खलु निश्चय अर्थ के लिए प्रयोग होता है। खलु अर्थात निश्चय ही ठीक हैं। पुनः सीता कहते हैं, किम सा शांता अपि अस्मान स्मरति, क्या शांता भी हमारा चिंतन करती है? शांता हम लोगों को याद करती है या नहीं याद करती? बहुत सारे प्रश्न राम और सीता दोनों ने पूछे। वैसे भी जब कोई दूर से आता है तो अपने परिजन का समाचार, उनके विषय में जानने की जिज्ञासा, उत्कंठा ज़्यादा होती है। उसी उत्कंठावशात बहुत सारे प्रश्न राम और सीता दोनों ने कर लिए। अष्टावक्रः उपविश्य, वो बैठ जाते हैं आकर के और बोलते हैं, सर्वे स्मरन्ति भवन भवतीम, आपको सभी स्मरण करते हैं। कुशलिनः सर्वे, और सबके सब कुशल भी हैं, किसी को कोई कष्ट नहीं है। अथ अधुना किम देवी हे राजमहिषी कुलगुरुः भगवान वशिष्ठः त्वाम सीताम इदम आह। अर्थात हे राजमहिषी, जो कुलगुरु महर्षि वशिष्ठ हैं, उन्होंने तुम्हारे लिए ऐसा संदेश कहा है। अवोचत अर्थात कहा है, क्या संदेश कहा वो मैं तुम्हें सुनाता हूं। भगवती षाड्गुण्य परिपूर्णा विश्वंभरा पृथ्वी भवतीम असूत, अर्थात जो षड रसों से परिपूर्ण है। षडरस कहाँ होते हैं? पहले तो षडरस कौन है ये जान लेते हैं। षडरस मधुर, लवण, कटु, कषाय, तिक्त। तो इसमें कितने हुए? मधुर, लवण, कटु, कषाय, तिक्त। मधुराम्ल, लवण, कटु, कषाय, तिक्त, छह हो गए। मीठा, नमकीन, मधुर, लवण, अम्ल, खट्टा, कटु, तीखा, कड़वा कहें, और तिक्त, तीखा। तो मधुराम्ल, लवण, कटु, कषाय, तिक्त। और ये छह के छह सभी रस उत्पन्न कहाँ से होते हैं? अगर अम्ल का स्वाद कैसा है तो ये पता करने के लिए हमें नींबू खाना होगा। मधुर के लिए इक्षु गन्ना खा, ऐसे ही अलग-अलग पदार्थों से हमें रस मिलते हैं, लेकिन ये सभी पदार्थ होते कहाँ हैं? तो आपका एक उत्तर होगा, धरती पर, मिट्टी में होते हैं। मिट्टी वही है, लेकिन अलग-अलग वृक्षों, पौधों से अलग-अलग रस उत्पन्न करती है। तो षड रस का आश्रय कौन है? धरती। इसलिए धरती को कहा विश्वंभरा, विश्व का भरण पोषण करने वाली। यह जो विश्वंभरा पृथ्वी है, वह पृथ्वी त्वाम असूत, तुमको उत्पन्न करने वाली है। प्रसूतवती प्रजापति समो, जो तुम्हारे पिता हैं राजा जनक, वो कैसे हैं? कहा ब्रह्म सदृशः तव पिता, विदेहपति ही तव पिता जनकः प्रजापति समः, प्रजापति के समान है। हे नंदिनी, हे सौभाग्यवती सीते, तेषां प्रसिद्धानां पार्थिवानां त्वं वधूः, तुम ऐसे प्रसिद्ध कुल की वधू हो, येषां जिन राजा के कुल में या जिन राजा का, जिस राजा का कुल सविता सूर्यः प्रवर्तकः, जिस कुल का प्रवर्तक सूर्य है, उस सूर्यवंशी राजाओं के कुल की तुम वधू हो। तीन विशेषताएँ कह रहे हैं कि एक तो विश्वंभरा तुम्हारी माता है, धरती तुम्हारी माँ है, तुम्हारे पिता प्रजापति के समान हैं, और तुम्हारा यह सौभाग्य है कि इस धरती पर श्रेष्ठ जो कुल है जिसका प्रवर्तन सूर्य से हो रहा है, ऐसे सूर्य वंश की तुम कुलवधू हो। तो और तुम्हारे कुल गुरु जो हैं वो सब के सब हितोपदेष्टारः, कल्याणकारी उपदेश देने वाले हैं, सन्मार्ग में प्रेरित करने वाले हैं। तत् अन्यत अपरम किम आशास्महे, इन सारी विशेषताओं श्रेष्ठताओं से युक्त तुम्हारा जीवन है, हम तुम्हारे लिए और अधिक अच्छी कामना क्या कर सकते हैं। हाँ, एक कामना जरूर करते हैं, केवलम त्वाम वीर प्रसवा भूयाः, तुम वीर पुत्र की माता बनो, वीर पुत्र को जन्म देने वाली बनो, ऐसी कामना करते हैं, ऐसा आशीर्वाद हम देते हैं। यह संदेश महर्षि वशिष्ठ ने दिया है।
इस अनुच्छेद के कुछ व्याकरण वाले पदों को हम देखेंगे। जो सजामात्रिकस्य यह पद आया था, जामात्रा सहितः सजामात्रिकः, जामाता के सहित। जामाता कौन है? जिससे पुत्री का विवाह होता है, वो, वो जामाता होता है। तो सजामात्रिकस्य, यहाँ पर भी बहुव्रीहि समास होकर के षष्ठी का एक वचन रूप है ये। ऐसे ही सोमपीथी दूसरा पद आया था। पीथम नाम पानम, पीथम का अर्थ होता है पीना, जैसे जल पीना, तो ऐसे ही सोम रस का पान एक औषधि है जिसमें पत्ते नहीं होते, केवल डंठल डंठल जैसी वो आगे को बढ़ती जाती है, उसे सोमलता कहा जाता है, सोमवल्ली कहते हैं। उस सोम का रस निकाला जाता है और सोम यज्ञ के बाद उसका पान करते हैं। आजकल दूसरे अर्थों में इसका प्रयोग होने लगा है, जबकि वास्तविक अर्थ वह नहीं है। तो उस सोमवल्ली का रस पीने वाले, उनका स्वभाव सहज नियम रहा। सोमस्य पीथम सोमपीथम, ये षष्ठी तत्पुरुष समास होगा दो पदों में। तद अस्य अस्ति, अर्थात सोमपीथम अस्य अस्ति, सोमपीथ जिसका स्वभाव है, जिसके पास है। अत इनि ठनौ, इस सूत्र से इनी प्रत्यय होगा तो सोमपीथी बनेगा, अर्थात सोमपान करने वाले। तो पहले षष्ठी तत्पुरुष समास और उस पद से इन प्रत्यय करके सोमपीथी शब्द निष्पन्न होता है। ऐसे ही दंडी शब्द निष्पन्न होता है, बहुत सारे ऐसे शब्द बनते हैं। विश्वंभरा धरती का पर्यायवाची शब्द है। विश्व उपपद पूर्वक भ्री धातु है, भरण करने अर्थ में, भरण पोषण करना, और उससे खच प्रत्यय करते हैं। पुनः मुम आगम होता है, शब्द की प्रक्रिया है ये, तो विश्वंभर शब्द बनता है। और विश्वंभर से स्त्रीत्व की विवक्षा में जब टाप प्रत्यय करेंगे तो विश्वंभरा यह पद निष्पन्न होता है, जिसका अर्थ होगा विश्व का कल्याण करने वाली, भरण पोषण करने वाली। प्रजापति समह, ये कुछ अलंकार वाले शब्द देख लेते हैं। प्रजापति के समान यहाँ पर जहाँ भी तुलना होती है वहाँ उपमा अलंकार होता है, आप जानते हैं। ऐसे ही जनकः पिता इत्यत्र पुनरुक्तवदा भासः, इसका पुनरुक्ति का आभास हो रहा है, क्योंकि प्रजापति समह कह दिया और फिर जनक कहा और पिता भी कहा, तो जो जनक हैं वही पिता हैं, इसलिए यहाँ पुनरुक्ति हो रही है। राम, ये सब सुनने के बाद कहते हैं रामः अनुगृहीताः स्मः, हम अनुगृहीत हुए उनके इस आशीर्वाद को प्राप्त करके। क्यों? कहा लौकिकानाम हि साधूनाम अर्थम वागनुवर्तते ऋषीणाम पुनराद्यानाम वाचमर्थोनुधावति। अष्टावक्रः इदं च भगवत्या अरुंधत्या देवीभिः शांतया च भूयो भूयः संदिष्टम। यः कश्चिद् गर्भदोहदो भवत्यस्याः सोऽवश्यम् अचिरात् संपादयितव्यः इति। रामः क्रियते यद्येषा कथयति। अष्टावक्रः ननान्दुः पत्या च देव्याः संदिष्टं ऋष्यशृंगेण वत्से कठोरगर्भेति नानीतासि वत्सोऽपि रामभद्रस्त्वद्विनोदार्थमेव स्थापितः तत्पुत्र पूर्णोत्संग आयुष्मतीं द्रक्ष्यामः इति। रामः सहर्ष लज्जास्मितं तथास्तु भगवता वशिष्ठेन न किंचित आदिष्टोस्मि। पदों के अर्थ को हम देखते हैं। राम कहते हैं कि हम अनुग्रहीत हो गए उनका इस प्रकार का आशीर्वाद प्राप्त करके, क्योंकि लौकिकानाम सामान्यानाम जनानाम साधूनाम वाक अर्थम अनुवर्तते। सामान्य लोग जो होते हैं उनकी वाणी अर्थ का अनुवर्तन करती है, अर्थात वो वही बोलते हैं जो देखते हैं वो बोलते हैं। लेकिन जो आद्यानाम, जो ऋषिगण हैं, वैदिक महर्षि हैं, उन ऋषियों की वाणी वाचम अर्थम अनुधावती, उनकी वाणी का अनुसरण अर्थ करता है, अर्थात वो जो कह देते हैं वही हो जाता है। दोनों में यही अंतर है। सामान्य लोग हम लोग हैं, हम लोग समाज में जो देखते हैं वही बोलते हैं, लेकिन ऋषि लोग जो बोल देते हैं उनके मुख से जो निकल गया फिर वही कार्य बाद में होता है। वो पहले बोलते हैं, बाद में उस अर्थ की परिणति होती है, समाज में वो चीज़ दिखाई पड़ती है। तो उन्होंने कहा है तो जरूर ही सीता वीर प्रसवा होगी, ऐसा राम का अभिप्राय है। अष्टावक्र कहते हैं इदं च भगवत्या देव्या अरुंधत्या देवीभिः कौशल्या कैकेयी सुमित्राभिः शांतया श्रीराम भगिन्याः च भूयो भूयः वारं वारं संदिष्टम। कहते हैं यह जो बात है वह अरुंधति आदि कौशल्या, सुमित्रा, कैकेयी जो आपकी माता हैं, शांता आपकी बहन हैं, इन सब के द्वारा पुनः पुनः कहा गया है। क्या कहा गया है? यह कश्चित कोपि अस्याः सीतायाः गर्भदोहदः अभिलाषा भवति सः अवश्यम निश्चयेन अतिशीघ्रम संपादयितव्यः पूरणीयः। सीता के मन में जो अभिलाषा है, उन सारी इच्छाओं, उन सारी अभिलाषाओं की पूर्ति शीघ्र ही होना चाहिए। उनके मन में जो भी होता है, सीता जो अभिलाषा करती हैं, उनकी अभिलाषा पूरी होनी चाहिए। ये सिर्फ एक व्यक्ति ने नहीं कहा, अपितु अरुंधति वशिष्ठ की पत्नी, गुरु पत्नी ने भी कहा है। उनकी भी यह इच्छा है, आपकी माताओं की यही इच्छा है और आपकी बहन की भी यही इच्छा है कि सीता जैसा चाहती हैं वैसी सारी सारी इच्छाएं उनकी शीघ्र ही पूरी की जानी चाहिए। राम कहते हैं, सीता यत् कथयति यद वदति तथा क्रियते। सीता वर्तमान में जैसा चाहती हैं हम सभी वैसा ही करते हैं, वैसा किया जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अष्टावक्र पुनः कहते हैं, ननान्दुः पतिस्वसुः पत्या स्वामिना ऋष्यशृंगेण च देव्याः देवीं प्रति संदिष्टम उक्तं वत्से कल्याणी कठोरगर्भा पूर्णगर्भा इति न आनीता आहूता असि। अष्टावक्र कहते हैं कि ननांदा के पति अर्थात श्रृंगी ऋषि ऋष्यशृंग कह रहे थे कि जो सीता है वह कठोर गर्भा है अभी, अर्थात पूर्ण गर्भ हो चुका है उनका, इसलिए न आनीता, उन्हें आश्रम में नहीं बुलाया गया, सुरक्षा के दृष्टि से उन्हें राजमहल में ही निवास करने को कहा गया है। पुत्र अपि रामभद्र त्वद विनोदार्थम एव, राम जो हैं वह तुम्हारे विनोद के लिए, तुम्हारे मनोरंजन के लिए ही, तुम्हें किसी प्रकार का कष्ट ना हो, एतदर्थ राजमहल में स्थापित किए गए, माने छोड़ दिए गए हैं, उन्हें भी वहां इसीलिए रखा गया है और रहने का आदिष्ट आदेश दिया गया है। तस्मात् पुत्र पूर्णोत्संगाम, जब पुत्र आ जाएगा, संतान भूषित क्रोडाम, जब संतान की प्राप्ति हो जाएगी, तदा चिरंजीविनीम द्रक्ष्यामः, फिर हम तुम लोगों को भी देखेंगे, शीघ्र ही आएंगे। ऐसा किसने कहा है? तो कहा आवुत्तः ऋष्यशृंगेण एवं संदिष्टम। तदा रामः सहर्ष लज्जास्मितम, लज्जा से युक्त होते हुए, हंसते हुए स्मित हास के साथ बोलते हैं, तथा एवं अस्तु, इसी प्रकार हो, ठीक है। भगवता कुलगुरुणा वशिष्ठेन च किंचित न किमपि कर्तुम आदिष्टः, क्या भगवान महर्षि वशिष्ठ के द्वारा कोई आदेश तो नहीं दिया गया? उन्होंने तो कुछ विशेष कार्य करने के लिए आदेश नहीं दिया है, ऐसा राम ने प्रश्न पूछा।
इस अनुच्छेद में जो व्याकरण के पद आए हैं उनको हम एक दृष्टि देख लेते हैं। लौकिका नाम अर्थात लोके भवाहा लौकिकाहा, लोक में जो होने वाला है उसे लौकिक कहते हैं। लोक शब्द से ठई प्रत्यय करने में लौकिक शब्द बनता है और इसी लौकिक पद का षष्ठी का बहुवचन रूप है लौकिका नाम, अर्थात लोक में होने वाला। आद्या नाम, आदौ भवाहा आद्याहा, वही प्रक्रिया है। आदि शब्द से यहाँ पे यत प्रत्यय करते हैं तो आद्य शब्द निष्पन्न होता है, जो षष्ठी का बहुवचन यहाँ भी है। ऋषीणाम, ऋषगतौ धातु से जब सर्वधातुभ्यः इन सूत्र से इन प्रत्यय करने पर यह ऋषि शब्द बनता है और इसके षष्ठी का बहुवचन रूप ऋषिणाम। संदिष्टम सम उपसर्ग पूर्वक दिश धातु से अक्ता प्रत्यय करने पे नपुंसक लिंग में संदिष्टम यह रूप बनता है। संपादयितव्यः सम उपसर्ग पूर्वक पद धातु, पद गतौ धातु है, उससे णिच प्रत्यय करने में पहले संपादी यह धातु और उसके बाद तव्यत प्रत्यय करने में संपादयितव्य और नपुंसक लिंग रूप बनेगा संपादयितव्यः। कठोर गर्भा, कठोरः गर्भः यस्याः सा कठोर गर्भा, बहुव्रीहि समास है, अर्थात पूर्ण गर्भ जिसका हो गया है उसके लिए कठोर गर्भा शब्द का प्रयोग हुआ है। पुत्र पूर्णोत्संगाम, पुत्राभ्याम पूर्णः पुत्र पूर्णः, यह तृतीया तत्पुरुष समास होगा। और पुत्र पूर्णः उत्संगः यस्याः सा पुत्र पूर्णोत्संगा, बहुव्रीहि समास होगा। ऐसे समास को तत्पुरुष गर्भ बहुव्रीहि समास कहा जाता है। तो अर्थात पुत्र से पूर्ण है क्रोड अंक गोद जिसकी, वह पुत्र पूर्णोत्संगा और ताम द्वितीया का द्विवचन होगा। यहाँ लौकिका नाम जो श्लोक हमने पढ़ा था उसमें अनुष्टुप छंद है और लौकिका नाम ही साधु नाम यहाँ पर व्यतिरेक अलंकार है, क्योंकि साधु नाम अपेक्षया आद्या नाम ऋषीणाम वाचम आधिक्य वचनात् अत्र व्यतिरेकालंकारः। आज की कक्षा में हम इतना ही पढ़ेंगे, शेष भाग को हम तृतीय भाग में पढ़ेंगे। धन्यवाद।